दोस्तों जाइन स्वागत है आपके अपने चैनल डिफेंस और स्पोर्ट सामी में फ्रेंस आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC GD में असाम रैफल स्पोर्स की जो सेलेक्शन है वो कैसे होती है कितने मांक्स आपको चाहिए ताकि आपको असाम रैफल स्पोर्स डाला हुआ है तो कितने मांक्स आपको इस साल चाहिए उसमें फाइनली कट ओफ में आने के लिए और फाइनल सेलेक्शन पाने के लिए तो वीडियो दोस्तों आज स्रिफ असाम रैफल्स कैंडिडेट के लिए है जिन्होंने सिसी जीडी में अपना फिजीकल और मेडिकल कौलिफाई कर लिया है और वो इंतजार कर रहा है फाइनल मेरिट का तो यहाँ इस वीडियो में आपको मैं सारे डाउट क्लियर करने वाला हूँ कि असम रैफल्स की फाइनली कट ओफ कितने जाने वाली है बात करूँ तो ऐसे कोई भी वीडियो इस दुनिया में नहीं बना सकता सबके सब एक अंदाजा ही लगा सकते हैं और अंदाजा दोस्तों बिल्कुल सही भी जाता है चुकि दोस्तों पिछले बार की वेकेंसी 50,000 थी something और इस बार की 46,000 वेकेंसी है तो दोस्तों वेकेंसी अल्मोस्ट सेम है ठीक है तो यहाँ पर मैं आप लोगो सिर्फ मेल कैंडिडेट की कट ओफ बताने वाला हूँ असम रैफल्स की फेमल के लिए एक next वीडियो बना दूँगा लेकिन अभी फिलाल मैं मेल कैंडिडेट की बता देता हूँ अगर आपको असम रैफल्स में अगर आपका सेलेक्शन पाना है तो तो आपको कितने मार्क्स इस साल चाहिए आपको असम रैफल्स में सेलेक्टेड होने के लिए वीडियो में आगे जाने से पहले मैं बता दूँ अगर आप SSEGD की तैयारी कर रहे है इस साल जो वेकेंसी आपकी आईए 2024 में तो मैं बता दूँ आप लोग का फरवरी में एक्जाम होने वाला है तो आप लोग के लिए बुक अगर मैं मुझे बताना पड़े तो मैं बता दूँ कि आप लोग सक्षू पब्लिकेशन की SSEGD नाम की बुक खरीद सकते हैं बुक में आपको मिलने वाला है 3302 विकल प्रशन तेरा सॉल पेपर 20 प्रैक्टिस सेट साथ 80 question paper का pattern मिलेगा new pattern पे आधारित है बुक सारी आप लोग आराम से प्रैक्टिस कर सकते हैं बुक के साथ साथ दोस्तों आप लोग यहाँ पे प्रैक्टिस सेट भी खरीद सकते हो आप लोग देख सकते हो यहाँ ठीक है तो study guide भी खरीद लेना चक्सू publication की अराम से link description box में डाला हुआ है आते हैं दोस्तों अपने main topic के उपर जो main topic है हमारा कि SFTGD में Assam Rifles की finally cut off क्या रहने वाली है और कितने number आपके ज़्यादा होने चाहिए तो यहाँ पे मैं आपकी general Naxal, OBC और SCST सब के बारे में बात करूँगा और हर state के बारे में बताना बहुत मुश्किल है तो normal state के बारे में मैं आपको बता देता हूँ कि कितनी cut off इस पर जा सकती है तो दोस्तों जैसे कि आप मैं को first में बताता हूँ कि अगर आप आंदरपरदेश से हैं और आंदरपरदेश से अगर आप general area से आते हैं तो सबसे पहले मैं बता दू आपका general area से EWS वालों की जो आंदरपरदेश की cut off गे थी पिछले बार 73 गे थी सबसे पहले मैं बता दू अगर आप general area और EWS से हैं तो कोई भी state का EWS candidate अगर general area से आता है तो आठ नंबर अपने add कर लेना असम रेफल्स के लिए याद रखना सिर्फ असम रेफल्स के लिए मैं बता रहा हूँ BSF, CRPF, ITBP इसके लिए नहीं सिर्फ असम रेफल्स के लिए क्योंकि असम रेफल्स बहुत ही दोस्तों चरचित पोश्ट है ठीक है, बहुत ही बच्चे इसको चाहते है इसकी facilities को ले करके इसकी जो salary है और खासकर जो northern region में आप लोग की सिर्फ duty रहने वाली है तो काफी बच्चों को मैं बता दू असम रेफल्स बहुत ही अच्छा लगता है ठीक है, बहुत ही बच्चे selected इसमें होना चाहते है तो अगर आप general area से किसी भी state से general area से आते है EWS में आते है, general area से EWS में तो आप अपना 8 number add कर सकते है OBC वाले बच्चों के लिए बता दू OBC वाले बच्चों का cutoff थड़ा उपर जाता है तो आप वो बच्चों का में आता दू उनका वो 9 number add कर सकते है SST वालों के लिए सिर्फ 5 number ठीक है, 5 number अगर आपका पिछली बार से जादा है Assam Raffles की cutoff से तो आपका उसमें होने का full chance है अब बात करता हूँ यहाँ पर मैं दोस्तों आंदर परदेश का तो आंदर परदेश में अगर आप Assam Raffles यहाँ पर आप देख सकते हो Assam Raffles का Northern STST है यहाँ पर दोस्तों तो यहाँ आपका जनरल एरिया का नकसल में आपका जो आथा की 80 number था तो नकसल वालों को दोस्तों मैं बता दूँ अगर आप बिहार, यूपी, पंजाब, हरियाना से है तो आपके पिछले साल से मात्र 8 number से 9 number जादा होने चीए सिर्फ Assam Raffles Force के लिए तो आपको easily मिल जाएगा ठीक है किसी भी स्टेट से हो दोस्तों आपके पिछले साल से अगर आप जनरल में थे तो आपका 8 mark जादा होना चीए OBC में थे तो 9 mark जादा होने चीए पिछले साल की cut-off से तो आपका easily इसमें हो जाएगा ऐसा नहीं है कि 10-15 number जादा चाहिए ताकि आपका होगा ऐसा बिल्कुल भी नहीं है ठीक है तो वीडियो कर आपको अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक कर लेना और अगर आप अभी भी सोच रहें कि कौन सी स्टेट से हो मैं इसके बारे में नाम नहीं लियागा अब सारी स्टूइट्स का तो दोस्तों वीडियो बहुत लंबी करने कमेंट में आपको अपका जवाब मिल जाएगा जहीं